हेलो दोस्तों, आपका Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम आपके लिए Geography के मोस्ट इम्पॉर्टेंट 50 क्वेश्चन लाए हैं, जो agragami आने वाले एग्ज़ाम Ntpc और group d के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होंगे। ये Geography का पार्ट 4 है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न 151, विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन हैं, इसमें से जो जिस क्वेश्चन का आंसर पता हो उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको 5 सेकेंड का समय दिया जाएगा। तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर ए कैस्पियन Sagar होगा। विश्व की सबसे बड़ी झील कैस्पियन Sagar है। यदि क्वेश्चन पूछता कि विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है तो कैस्पियन Sagar होगा। और क्वेश्चन पूछता कि विश्व की सबसे मीठे पानी की झील कौन सी है तो सुपेरियर झील होगा। आगे बढ़ते हैं। कैस्पियन Sagar जिसके चारों ओर देश कजाकिस्तान, रूस, तुर्कमेनिस्तान, ईरान देश स्थित है। अगला प्रश्न, विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील सुपेरियर झील है। इसका राइट आंसर बी होगा। सुपेरियर झील विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। सुपेरियर झील उत्तरी अमेरिका में स्थित है। आइए मैप से देख लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे उत्तरी अमेरिका में सुपेरियर झील है। सुपेरियर झील है जो विश्व की सबसे मीठे पानी की झील है। अगला प्रश्न दोस्तों, यदि जिस क्वेश्चन का आंसर आपको पता हो उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगला प्रश्न, नियाग्रा प्रपात कहाँ पर स्थित है? नियाग्रा प्रपात यूएसए में स्थित है। इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न, स्वेज नहर किन दो महासागरों को आपस में जोड़ती है? इसका राइट आंसर बताइए। स्वेज नहर किन दो महासागरों को आपस में जोड़ती है? तो भूमध्य Sagar और लाल Sagar को स्वेज नहर आपस में जोड़ती है। तो इसका राइट आंसर ए होगा। आइए मैप से देखते हैं स्वेज नहर। भूमध्य Sagar और लाल Sagar को स्वेज नहर आपस में जोड़ती है। अगला प्रश्न, विश्व में महाद्वीपों की कुल संख्या कितनी है? विश्व में महाद्वीपों की संख्या टोटल 7 है। इसका राइट आंसर सी होगा।
ये विश्व के सात Mahadeep है, जिसपे उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी America, Africa, Europe, Asia, Australia, Antarctica, ये सात टोटल Mahadeep है। ये सात Mahadeep में सबसे बड़ा Mahadeep एशिया Mahadeep है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा Mahadeep ऑस्ट्रेलिया है। और श्वेत Mahadeep के नाम से अंटार्कटिका को जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पे बर्फ़ की मात्रा बहुत अधिक होती है। अगला प्रश्न, संसार का सबसे बड़ा Mahadeep कौन सा है? इसका राइट आंसर बताइए। संसार का सबसे बड़ा Mahadeep एशिया Mahadeep है, इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा, इसका राइट आंसर बताइए। तो ग्रीनलैंड विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, विश्व की सर्वाधिक गहरी झील कौन सी है? विश्व की सर्वाधिक गहरी झील बैकाल झील है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। यदि क्वेश्चन पूछता विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है, तो टिटिका झील बताते। <clears throat> सॉरी। अगला प्रश्न, किस Mahadeep का क्षेत्रफल सबसे कम है? तो ऑस्ट्रेलिया Mahadeep का क्षेत्रफल सबसे कम है, इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न, हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप बोर्निया है, इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, भी आकार की घाटी किससे बनती है? तो भी आकार की घाटी नदी के द्वारा बनती है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, पनामा नहर किन दो महासागरों को आपस में जोड़ती है? इसका राइट आंसर बताइए। पनामा नहर किन दो महासागरों को आपस में जोड़ती है? तो पनामा नहर प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर को आपस में जोड़ती है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल कौन सा है? तो पृथ्वी पर स्थित सबसे पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल मृत Sagar है, इसका राइट आंसर सी होगा। यदि प्रश्न पूछता कि विश्व का सबसे गहरा झील कौन सा है, तो बैकाल झील बताते। अगला प्रश्न, विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सा है? इसका राइट आंसर विश्व की सबसे बड़े खारे पानी की झील कैस्पियन Sagar है, इसका राइट आंसर बी होगा। यदि प्रश्न पूछता कि विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तब भी आंसर होता कैस्पियन Sagar. अगला प्रश्न दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रही आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगला प्रश्न, किस Mahadeep को श्वेत Mahadeep के नाम से भी जाना जाता है? तो अंटार्कटिका को श्वेत Mahadeep के नाम से जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर डी होगा, क्योंकि यहाँ पे बर्फ की मात्रा अधिक होती है। अगला प्रश्न दोस्तों, यदि वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें। एशिया Mahadeep का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? इसका राइट आंसर बताइए। एशिया Mahadeep का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट है, इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? इसका राइट आंसर बताइए। भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? इसका राइट आंसर, भारत का सबसे बड़ा द्वीप मध्य मध्य अंडमान है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। यदि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप पूछता तो ग्रीनलैंड होता। अगला प्रश्न, मोरेन कहाँ बनते हैं? तो मोरेन हिमानी क्षेत्र में बनते हैं, तो इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न, विश्व का मरुस्थल विहीन Mahadeep कौन सा है? विश्व का मरुस्थल विहीन Mahadeep कौन सा है जहाँ पे एक भी Mahadeep नहीं पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा बी, यूरोप में एक भी Mahadeep नहीं पाया जाता है, इसलिए इसे मरुस्थल विहीन Mahadeep कहा जाता है। इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, मरुद्वीप किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर, मरुद्वीप किससे संबंधित है? तो मरुद्वीप रेगिस्तान से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न दोस्तों, जिस प्रश्न का आंसर यदि आपको पता हो तो उस प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक लास्ट तक देखें और 50 क्वेश्चन में से आप ये भी बताएं कि आपके कितने क्वेश्चन का आंसर करेक्ट हुए। अगला प्रश्न, भारतीय मरुस्थल को कहते हैं? इसका राइट आंसर, भारतीय मरुस्थल को थार कहते हैं, इसका राइट आंसर ए होगा। अगला प्रश्न, हवा के तेज वेग से बने रेतीले टीले को क्या कहा क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर, हवा के तेज वेग से बने रेतीले टीले को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा डी, मरु टिब्बा, ये डिब्बा, सॉरी टिब्बा होगा, टिब्बा, मरु टिब्बा, इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? इसका राइट आंसर, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील विक्टोरिया झील है, इसका राइट आंसर ए होगा। अगला प्रश्न, टिटिका झील कहाँ स्थित है? टिटिका झील विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है और टिटिका झील स्थित कहाँ पे है? इसका राइट आंसर क्या होगा? तो टिटिका झील बोलिविया एवं पराग्वे में स्थित है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। टिटिका झील सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है। अगला प्रश्न, पनामा नहर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? इसका राइट आंसर, पनामा नहर का निर्माण 1914 में हुआ था, इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न, किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? इसका राइट आंसर बताइए। एशिया महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। महाद्वीपों का महाद्वीप एशिया महाद्वीप को कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। अगला प्रश्न, यूरोप महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से जिस ऑप्शन का करेक्ट आंसर पता हो उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। यूरोप महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी वोल्गा नदी है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, एशिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? एशिया का सबसे बड़ा द्वीप बोर्निया है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं प्रीवियस ईयर्स लिए गए हैं, जो agragami आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? इसका राइट आंसर बताइए। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कालाहारी है, इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, ये आपके सामने चार आपके सामने सात महाद्वीप है, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका, यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया और एक नीचे अंटार्कटिका है। टोटल टोटल सात महाद्वीप है। तो इसमें से कालाहारी महाद्वीप कहाँ पे है? तो कालाहारी महाद्वीप दक्षिणी अफ्रीका में पड़ता है। यहाँ पे ये नंबर दस है, ये कालाहारी महाद्वीप दक्षिणी अमेरिका में पड़ता है। सहारा रेगिस्तान कहाँ पे है? इसका राइट आंसर सहारा रेगिस्तान, सहारा रेगिस्तान अफ्रीका में पड़ता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? इसका राइट आंसर गोबी मरुस्थल मंगोलिया में स्थित है। इसका राइट आंसर सी होगा। एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? इसका राइट आंसर बताइए। एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कैस्पियन Sagar है। विश्व की सबसे बड़ी महाद्वीप भी कैस्पियन Sagar ही है। अगला प्रश्न, दक्षिण गंगोत्री कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर बताइए। दक्षिण गंगोत्री अंटार्कटिका में स्थित है। इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न, यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला है। इसका राइट आंसर बताइए। यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला आल्प्स है। इसका राइट आंसर ए होगा। यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला आल्प्स है। अगला प्रश्न, किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? इसका राइट आंसर बताइए। किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? इसका राइट आंसर तो अफ्रीका महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर महाद्वीपों का विस्तार पाया जाता है? इसका राइट आंसर पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर महाद्वीप का विस्तार है? तो इसका राइट आंसर बी होगा। उनतीस से तीस प्रतिशत भाग पर महाद्वीप का विस्तार है। अगला प्रश्न, कौन सा द्वीप इंडोनेशिया के हृदय स्थल कहलाता है? एक सौ छियासी का राइट आंसर बताइए। तो कौन सा महा कौन सा द्वीप इंडोनेशिया के हृदय स्थल कहलाता है? तो इसका राइट आंसर ए होगा, जावा। जावा द्वीप इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहलाता है। अगला प्रश्न, सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? तो सहारा मरुस्थल अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। तो इसका राइट आंसर ये होगा। सहारा मरुस्थल यहाँ पे अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है सहारा।
अगला प्रश्न, सॉरी, अगला प्रश्न, कौन सा देश सबसे ज़्यादा द्वीप समूह से मिलकर बना है? इसका राइट आंसर बताइए। कौन सा देश सबसे ज़्यादा द्वीप समूह से मिलकर बना है? तो इसका राइट आंसर होगा सी, इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में सबसे ज़्यादा द्वीप हैं। अगला प्रश्न, सन सिटी कहाँ पर स्थित है? सन सिटी, इसका राइट आंसर दक्षिण अमेरिका होगा। सन सिटी दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। अगला प्रश्न, कील नहर किसको जोड़ती है? इसका राइट आंसर, कील नहर किसको जोड़ती है? कील नहर उत्तरी Sagar को बाल्टिक Sagar से जोड़ती है। इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, किस Mahadeep को अंध Mahadeep के उपनाम से भी जाना जाता है? तो अफ्रीका Mahadeep को अंध Mahadeep के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर कौन सी है? इसका राइट आंसर स्वेज नहर को विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी के नाम से जाना जाता है। इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस देश में स्थित है? विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर ए होगा, वेनेजुएला में, जो एंजिल में पड़ता है। अगला प्रश्न, विश्व के सर्वाधिक लवणीय झील कौन सी है? तो विश्व के सबसे लवणीय झील वान झील है। इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, पर्ल ऑफ साइबेरिया किसे कहा जाता है? इसका right answer pearl of Siberia Baikal झील को कहा जाता है, जो विश्व की सबसे गहरी झील है। अगला प्रश्न, कालाहारी मरुस्थल किस देश में है? इसका राइट आंसर कालाहारी मरुस्थल बोत्सवाना में है। इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न, सबसे तीव्र गति से सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह कौन सा है? तो सबसे तीव्र गति से सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह ये बुध है, जो अट्ठासी दिन में लगाता है। अगला प्रश्न, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर बताइए। तो जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान इनमें से कोई ऑप्शन नहीं सही है। जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में स्थित है।
उत्तराखंड में स्थित है। जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में स्थित है, जो पौड़ी और नैनीताल के बीच स्थित है। अगला प्रश्न, जायकाबाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? जायकाबाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा सी, जायकाबाड़ी परियोजना गोदावरी नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न, भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? दोस्तों, ये आपके सामने एक क्वेश्चन होमवर्क के रूप में है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखें, इसका राइट आंसर कौन सा होगा। चलिए दोस्तों, यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, इस क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में लिखें। Thanks for watching.